Dhaba style egg curry. Sharanpur नाम के गांव में रमेश नाम का एक आदमी उसको जायदाद में मिली ढाबा को चलाता था। उसके ढाबा में हर प्रकार के आइटम्स मिलते थे। वो ढाबा रोड साइड पर था। उसकी फिर सरिता से शादी तय हुई। सरिता के पिता के पास एक पोल्ट्री फार्म थी। सरिता को खाना बनाना अच्छे से आता था। सरिता की रमेश से शादी हुई। रमेश का ढाबा अच्छा ही चल रहा था। सरिता जब भी खाना बनाती थी तो एक ही सब्जी से अलग अलग किस्म के आइटम्स बनाती थी। एक दिन सरिता बैंगन से बैंगन की सब्जी, बैंगन का सालन, बैंगन मसाला, बैंगन की चटनी, ऐसे बैंगन से अलग अलग आइटम्स बनाई। एक और दिन टमाटर से टमाटर पप्पू, टमाटर चटनी, टमाटर रसम, टमाटर राइस, टमाटर से और ऐसे वैरायटी खाना बनाई। एक दिन रमेश सरिता से
ऐसे एक ही सब्जी से दाल, सब्जी, चटनी सब बनाने के बदले अलग अलग किस्म के सब्जियों के साथ बना सकती हो ना?
यूं कहा। तब सरिता, एक ही सब्जी से इतने आइटम्स बनाने पर आपको पता चलता है कि आपको ज्यादा क्या पसंद है, फिर वही बना सकते हैं ना, इसीलिए ऐसे बोली। रमेश
हे भगवान, क्या होशियारी है तुम्हारी, कब तक ऐसे सताती रहोगी, ये बदलो तुम।
यूं कहा। एक दिन रमेश ढाबा में बैठा था तो वहां उसका दोस्त वेणु फोन मिलाकर
रमेश, विजय कल ऑस्ट्रेलिया जा रहा है, कल तुम भी आओगे तो अच्छा होगा रे।
यूं कहा। रमेश
अच्छा, कितने बजे आना है?
यूं पूछा। वेणु
उसका फ्लाइट डेढ़ बजे है, अगर तुम ग्यारह बजे आओगे तो अच्छा होगा।
रमेश
अरे ठीक लंच टाइम है वो, ठीक है मैं आ जाता हूँ।
यूं कहा। अगले दिन रमेश सरिता को ढाबा का देखभाल करने कहकर वेणु के पास गया। सरिता ढाबा में काउंटर पर नहीं बैठी और इधर उधर घूम रही थी। भीम सिंह खाना बना रहा था। सरिता भीम सिंह के पास जाकर, क्या करीज बना रहे हो, यूं पूछी। भीम सिंह,
अब तक सब्जियां नहीं आए हैं माँ, अभी चाहिए। सब्जी आई तो ही पता चलेगा कि क्या बनाना है।
यूं कहा। इतने में नीरज वहां आया। भीम सिंह,
अरे सब्जी लाने में इतने देर क्यों लगा दिया है तुमने?
यूं से पूछा। नीरज,
सब्जी के लिए गया था, लेकिन वहाँ मार्केट में कल शाम कुछ हो गया था, इसलिए वे लोग आज मार्केट नहीं खोले थे, आज सब्जी नहीं मिलेगी।
यूं कहा। सरिता इधर उधर देखी तो उसे ट्रे में अंडे दिखाई दिए। सरिता भीम सिंह से, आज तुम वेज नॉन वेज ऐसे कहकर करी मत बनाओ, यूं बोली। भीम सिंह, यूं कहा।
ठीक है मैडम जी।
सरिता अंडों के साथ egg curry, egg chilli, egg bhurji, boiled egg, tikka masala ऐसे एक से अलग अलग आइटम्स बनाई। कस्टमर्स पराठे के साथ और दूसरी चीजों के साथ एग आइटम्स खाकर बहुत पसंद करे।
एक आदमी
ये एग करी जितना स्वाद तो कहीं नहीं मिला, इतना अच्छा है।
यूं कहा। एक और स्त्री, ये बॉइल्ड एग टिक्का मसाला बहुत खूब बना है, यूं बोली। ऐसे सब पसंद कर रहे थे तो वो देखकर भीम सिंह नीरज बहुत खुश हुए। रमेश आते ही भीम सिंह,
साहब, मैडम एग्स से बनाए आइटम्स कस्टमर्स खाकर खूब पसंद कर रहे हैं,
यूं कहा। नीरज भी
मैडम बहुत अच्छा खाना बनाए, ये सब कहते हुए तारीफ कर रहे हैं सर।
यूं कहा। रमेश बहुत खुशी से सरिता से,
मैंने तुम्हें गलत समझा, तुम्हारा बनाया एक आइटम से इतने वैरायटी से ही इतना नाम कमाया है तो तुम बहुत खूब खाना बनाती होगी। अब से तुम और मैं मिलकर ढाबा चलाया करेंगे।
यूं कहा। तब से सरिता रमेश मिलकर ढाबा चलाते थे। सरिता के एग से बनाए आइटम्स को लोग खूब पसंद करने लगे। इस तरह वो ढाबा बहुत मशहूर हुआ और आसपास के गांव में भी ढाबा में एग से बने आइटम्स मशहूर होते गए। सरिता का नाम बहुत बड़ा। रमेश सरिता भी खूब कमाए और एक बड़ा घर भी बना लिए। रमेश ढाबा का एक ढाबा ऐसा नाम भी पड़ गया।